द्यान से सुनना, जिनोंने सिवजी के उपर गल्ती से भी एक लोटा जल चड़ाया है, जिनोंने गल्ती से भी श्रावण मास में एक लोटा जल चड़ाया है, भगवान उन्हें वो देते हैं जो वो चाहते हैं, हो सकता है तुम्हें आज न मिले, लेकिन वो एक लोटा जल भोलिना तो अपने पास रखते नहीं है, पहली बात तो यह समझो, वो जल क्यों चड़ाया जाता है, कहियों को तो यह नहीं पता होगा, कि हम सिव जी पे जल क्यों चड़ाते हैं, हम बता दें, बता दें, थोड़े धंग से पूछो तो बता दें, ओम नमस्षिवा जल चड़ाद, ओम नमस्षिवा जल अच्च यूँ चड़ा रहे, जल बहु पतो ना दो को, सिवसमान दाता नहीं ज़गका सिरजनहर लज्जा सब की राकते वो नंदी के अस्वा उन जैसा दाता नहीं है वो सब दे देते हैं जो तुम चाओ वो सब दे देते हैं जो तुम डिमांड करो वो दे देते हैं और बहुत कम में दे देते हैं जल और बेल पत्र पर प्रसुन हो जाने वाले बाबा है जल चड़ा दो बेल पत्र चड़ा दो बाबा खुश बेल पत्र चड़ाने का लाव जानते हो कितना पुन्य है कोट कन्या एक करोड कन्या दान के बराबर फल मिलता है जब हम एक बेल पत्र सिब को चड़ाते है अब सोचिए लेकिन हमारे सनातनी भाई वहनों को बच्चों को ये बात कोई बताता नहीं बुजुर को ये बात सिखाते नहीं सिब जी पे अब उसे क्यों किया जाता है ये समझाते नहीं मैं आप सबसे फिर कहूँगा निवेधन करूँगा पूरे श्रावन मास में अधिक कुछ ना कर सको तो अपने बच्चों से यही कहो कि वह एक लोटा जल चड़ा दो नित जाकर शिवजी पर अगर आसपास मंदिर ना हो तो बोले घर में सिवजी होएंगे उन पे जल चड़ा दो घर में सिवजी भी ना हो तो क्या करें बोले हम पर उससे भी अच्छा हो पाए अपने बाएं उटे को ऐसे करो ए अलसी ठक गए हैं अपने बाएं उटा ऐसे करो हाथ में लोटा लो जल का और इस अगूटे को सिवलिंग समझो और इस पे जल चड़ा दो जो मंदिर में सिवलिंग जल चड़ाने से फल देगा वही अंगूटे में सिविलिंग का भाव रख कर अगर तुम जल चड़ा देते हो तुम्हें वही फल पराप्त होगा अब बताओ इससे भी सरल कोई उपाए है है अगर तुम से इतना भी नहीं हो न तो फिर तुम्हें समझो को तुमको बागवान ने नरक के लिए बनाया तुम्हारे पास और कोई उप्शन नहीं